Hello friends, welcome back to tenderanalysis. आज tenderanalysis में हम IOCL के टेंडर को डिस्कस करेंगे और इस टेंडर में ना तो आपको टेंडर फ़ी जमा करना है, ना ही EMD अमाउंट फ़ी भरना है और ना ही आपको वर्क एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेशन इसमें देना है। तो चलिए देखते हैं गाइस इस टेंडर में। ये एक्चुअली maintenance का टेंडर है of split AC tower cassettes air conditioners का, राइट। ये जो डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो you know AC होते हैं उसका maintenance का ये कॉन्ट्रैक्ट है, ओके, जिसमें कि आपको EMD अमाउंट नहीं भरना है, जिसमें आपको टेंडर फ़ी नहीं भरना है। ये दो साल का you know tender है। ओके, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेगुलर अपडेट मिलता रहे और कोई भी और सजेशन चाहिए तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर देखेंगे EMD amount and tender fee nil है। ओके, सो इसमें आप देखेंगे गाइस यहाँ पर 24 मंथ्स के लिए ये टेंडर you know ये maintenance रहेगा। और यहाँ पर देखिए minimum value of single work order, right, तो यहाँ पर क्लियरली मेंशन है one year one similar completed work nil, two similar completed work nil, three similar completed work nil. तो इसमें वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, बट आपका सेम फील्ड में वर्किंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके अलावा जो भी आपका ईयरली फाइनेंशियल रिपोर्ट आता है, प्रॉफिट एंड लॉस का जो स्टेटमेंट होता है, उसको सीए के द्वारा, आपका जो भी सीए है, सीए से ऑथराइज्ड साइंड जो है वो डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना पड़ेगा, ये इसमें मेंशन है। ओके, जो एनुअल टर्नओवर होता है। ओके, सो गाइज एंड यहाँ पर जो इवैल्यूएशन क्राइटेरिया दिया गया है, एसी किसका, वोल्टास का हो सकता है, कैरियर का हो सकता है, ब्लू स्टार का, गोदरेज का, हिटैची का। तो इन अ, सभी तरह के जो है आपको एसी को you know maintenance करना पड़ेगा, right. सो थ्रू टू ईयर। अब इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, PF registration certificate, PAN card चाहिए, जीएसटी नंबर चाहिए एंड जो ऑथराइज पर्सन है उनके डिटेल्स अलॉन्ग विथ डॉक्यूमेंटेशन। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर देना पड़ेगा। एंड बाकी जो है डिजिटल सिग्नेचर हो गया या अदर कंप्लायंसेस डॉक्यूमेंट है, ये सारे आपको सबमिट करने पड़ेंगे। मोर इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पर नंबर दिया गया है, आप देख सकते हैं, एंड यहाँ पर मेल आईडी भी दिया गया है, you can contact on this given number. और यहाँ पर जब भी टेंडर you know सबमिट करना होता है तो उसके पहले एक प्री बिड मीटिंग होता है, जिसमें कि आपके जो भी डाउट्स हैं, साइट विजिट करना है, जो भी प्रॉब्लम्स हैं टेक्निकल, तो वो सारा चीज़ें जो है आप यहाँ पर प्री बिड मीटिंग में कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर जो है आ, कोई भी इशू होता है, deputy general manager Indian Oil Corporation Paradip Haldia Barauni pipeline यहाँ पे अब अब है चंद्रापुर पारादीप उड़ीसा में है। तो यहाँ पर आप जो है लाइक यू नो सबमिट करेंगे। ये ऑनलाइन ही होगा, ऑफलाइन नहीं होगा। तो आप जो है दो फरवरी से you know दो you know नौ फरवरी तक आप जो है इस टेंडर को फिल कर सकते हैं, राइट। एंड देन कोई भी डाउट होगा तो आप पूछिएगा और कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नए टेंडर के साथ।